नमस्कार। बिहार भाजपा की राजनीति में कुछ बदलाव नज़र आ रहा है। ऐसा लग रहा ऐसा लग रहा क्या लगभग पक्का हो गया, क्योंकि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष जो है उन्होंने घोषणा ही कर दी इकतीस अक्टूबर को चुनाव प्रचार के लिए वो निकलेंगे। उसके अलावा जो घोषणा उन्होंने की वो चिराग पासवान को लेकर। चिराग पासवान अभी तक भाजपा से नाराज़ चल रहे थे क्योंकि उनकी पार्टी तोड़ी गई, उनके चाचा को केंद्र में मंत्री बनाया गया। उनकी शर्त ये थी कि जब तक चाचा मंत्री हैं तब तक वो जो है, या चाचा एनडीए के साथ हैं तब तक वो नहीं आएंगे। बीजेपी की कोशिश थी कि दोनों में समझौता हो जाए। दोनों में समझौता हुआ या नहीं ये पता नहीं, लेकिन बिहार में जो विधानसभा के दो उपचुनाव हो रहे हैं उनके लिए भाजपा के उम्मीदवारों की ओर से प्रचार करने के लिए चिराग पासवान तैयार हो गए। ये बिहार भाजपा के लिए बड़ी अच्छी खबर है। ये आपको पता है कि रामविलास पासवान जो जिस वोट बैंक पर उनका अधिकार था, वो ऐसा लगता है कि चिराग पासवान उनके राजनीतिक उत्तराधिकारी वही बनेंगे। उनके चाचा जो है उनके पास उनका जो वोट बैंक है, वो जो विरासत है राजनीतिक, वो नहीं जाने वाली है। तो ऐसे में बीजेपी को लग रहा था कि अगर चिराग पासवान साथ में आ जाएंगे तो छः साढ़े छः परसेंट पासवान वोट बीजेपी की तरफ आ सकते हैं, और ऐसा होने जा रहा है। चिराग पासवान के लिए अपने चाचा से बड़ा लगता है इस समय विरोध जो है वो नीतीश कुमार उनके विरोधी बने हुए हैं। नीतीश कुमार की नाराज़गी थी चिराग पासवान को लेकर बीजेपी से पिछले विधानसभा चुनाव में कि बीजेपी ने जानबूझकर चिराग पासवान को जेडीयू के खिलाफ खड़ा किया और चिराग पासवान की पार्टी ने ज़्यादातर उम्मीदवार वहीं खड़े किए जहां उनकी जेडीयू के कैंडिडेट थे, इसलिए उनकी सीटें कम आ गईं। ये शिकायत उन्होंने अपनी हार का ये कारण बना बताया, ये ये वजह बताने की कोशिश की जो जो किसी के गले ज़्यादा उतरी नहीं कि अगर आप चिराग पासवान, अगर सत्रह साल मुख्यमंत्री रहने के बाद एक युवा नेता चिराग पासवान से आप डर गए, उसकी वजह से आप हार गए, तो फिर आपने सत्रह साल में क्या किया है। लेकिन चिराग पासवान का आना इन मोकामा और गोपालगंज के उपचुनाव में प्रचार करना बीजेपी के लिए अच्छी बात है, लेकिन आरजेडी के लिए एक अच्छी खबर नहीं है। आरजेडी दोनों सीटों पर आरजेडी और बीजेपी का सीधा मुकाबला है। उम्मीद थी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दोनों सीटों पर चुनाव प्रचार के लिए जाएंगे, लेकिन उनकी ओर से खबर आ रही है उनके यहाँ से कि वो पेट में जो उनके चोट लगी थी उसकी वजह से चुनाव प्रचार नहीं करेंगे।
अब सवाल यह है कि बीमारी की वजह से चुनाव प्रचार नहीं कर रहे हैं या कोई और वजह है। पहले कहा जा रहा था कि मोकामा में चूँकि अनंत सिंह वहाँ से विधायक थे, उनकी विधायक की उनकी सदस्यता रद्द होने के बाद उनकी पत्नी वहाँ से चुनाव लड़ रही हैं, तो इसलिए जो है वो प्रचार, चुनाव प्रचार नहीं करना चाहते। दूसरे दूसरे उम्मीदवार जो गोपालगंज से हैं वो भी बाहुबली परिवार से, तो इसलिए नीतीश कुमार क्या उससे बचने की कोशिश कर रहे हैं या आंकने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरे बिना आरजेडी की क्या स्थिति होती है। अब ये सच्चाई किसी को पता नहीं, लेकिन फ़िलहाल जो खबर है कि नीतीश कुमार गोपालगंज और मोकामा में चुनाव प्रचार आरजेडी के लिए नहीं करेंगे, लेकिन चिराग पासवान इन दोनों चुनाव क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। तो अब इस, इससे बिहार की राजनीति, देखिए ये बाई इलेक्शन का नतीजा जो है ये भी एक संकेत देगा कि बीजेपी कितने पानी में खड़ी है। वो उसने जो बैसाखी छोड़ी है जेडीयू की, उसके बाद उसके कदम लड़खड़ा रहे हैं या ज़मीन पर हैं। उसके अलावा आरजेडी के लिए भी ये, ये जो है टेस्ट करने का मौका होगा कि नीतीश कुमार के को साथ लेने के बाद उसकी लोकप्रियता बढ़ी है, कम हुई है, उतनी ही है, इसका आकलन करने का मौका मिलेगा। हालाँकि इन दो, दो विधानसभा सीटों से कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ने वाला, सरकार पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है, लेकिन वो राजनीति किस दिशा में बिहार की मुड़ेगी उसका एक हल्का संकेत ज़रूर मिलेगा। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।